त्यान रखन जोगों बहुत जरूरी गल्ला, थोड़ा समा कड़ के जरूर सुनो, नमबर एक, जिकर तुसी बहुत ही ज्यादा पतले हो ते अपना वजन बदाउना चौन दे हो, तां तुसी अपनी डाइट विच जलेबी नों शामल कर साकती हो, क्योंकि जलेबी विच कैलर करी दी मात्रा जादा हुंदी है, जो बजन बदाउन विच मद्द कर साकती है, नमबर दो, एक गलास गरम पानी विच एक चुटकी हैंग में लाकी, देन विच कई वार पीन नाल सेर दर्द तो अराम मिल जानदा है, नमबर त्यान रखो कि जादा चौहारें दा सेवन कार नाल पेट फुलना, जा पेट विच दर्द दी समस्या हो साकती है, नमबर चार, जेड़े लोग गरमी विच कदू दा जादा सेवन कर दे हन, उन्ना नू सकून दी नीद हों दी है, ते उन्ना नू खून दी कमी भी नहीं हों दी, नमबर पांच, जे कर तुसे डाइविट जे मरीजों होता है, तो हनो अपनी डाइट विच कड़ी पत्ते नू जरूर शामल करना चाहिए, तेन में हिन्ना तक लगाता हर रोई स्वेरे खाली पेट कड़ी पत्ता खान नाल तो हनो बहुत लाव मिलेगा, नमबर शे, दहीं दे विच काला नमकते पुनिया होया जीर इस नल तो हड़ी समस्या ठीक हो जावेगी, नमबर आट, जे कर तुसी किसे वी इलर्जी दी समस्या तो परिशान होता तो हनो खाना खान तो बचना चाहिए, नमबर नौ, जे कर तो हड़ी अथा पेरांदा रंग काला है, ता उस उपर कच्चा दो दलगाओ, हथ पैर गर नल बाद हाजमी हो जान दी है, इसलिए खाने नो सुंगणा नहीं चाहिएदा, नमबर ग्यारा, जे कर तुसी एक अंडा रोज खान दे होता तो अड़े वाला ते नो हंदी ले बहुत फाइदे मन्द है, क्योंकि अंडे विच परोटीन बहुत ज्यादा मात्रा विच गुंदा है, नमबर बारा, तनिये दी चटनी बनाओ ते सिर्फ एक चम चटनी नो गुंगने पानी विच मिक्स करके पी जाओ, इस चटनी विच नमक मेर्च जाहूर कोई भी मसाला नहीं मिलाओना, इस नल तो हड़े थायर दी समस्या ठीक हो जावेगी, नमबर तेरा, ज चमकन लग जानगे, नमबर पंदरा, तवी नू गरम पानी यते थोड़ा जय सोड़ा मिला के रात पारले प्याओं के रख देऊ स्वेरे साफ करो तवा विलकल साफ हो जावेगा, नमबर सोला साबजियान, जादा शिलन नाल साबजियान दे पोश्क तत खत्म हो जान दे ह नमबर स्तारा, उमर बदन दे नाल नल खाना वी कट कर देना चाहिदा है, नमबर अठारा, रुजान ने एक केला खान नल गुसां जा चड़ चड़ा पन दूर हो जान दा है, नमबर उन्नी, पानी दे विच हल्दी मिला के पीन नल पेट दी सफाई हो जान दी है, नमबर दंदा दे विच कीडा लग गया है, पीले हन, जा दार्द होंदा है, ता पिपल दी दातना हाफते विच तेन नवार जरूर करो, नमबर एकी, मूली दे पत्ते नाल पेट दे कीडे खात्म हो जान दे हन, नमबर बाई, प्याज नो कट के कमरे विच रखन नल जो काम बर गयां बीमारियां नहीं होंदी है, नमबर तेई, सेव दे रास विच शेद मिला के पी लैंड नल हर कैसम दी खांग दूर हो जान दी है, नमबर चौवी, अनीमिय दे शकार में रीजनों शक्कर दा इस्तेमाल नहीं करना चाहिदा, उस दी जगा ते गोड़ दा सेवन करो क्योंकि यस नाल आयरां दी कमी दूर हो जान दी है, नमबर पचीस, साट उपर हल्दी लगान नर सट जल्दी ठीक हो जान दी है, ते उस जगा दाग भी नहीं पेंदी, नमबर चब्वी, बच्चे नों दोद जरूर प्याँना चाहिदा है, क्योंकि उस दे नाल इना दियां हड़ियां मजबूत होन गयां, ते लंबाई बदन विच भी मदद मिल दी है, दोद नों हमेशा थोड़ा पतला करके पीना चाहिदा है, क्योंकि जादा गड़ा दोद भी खराव कर सकता है, नमबर स्थाई, रात नों सौन तो पेलना चाह पीन तो बचना चाहिदा है, क्योंकि इस नाल पिशाव दी इनिफेक्शन हो सकती है, नमबर अठाई, थोड़े जे जीरेनु तवे उत्ते पन्न के, फेर उस नों पीस के, उस विच थोड़ा या शैद मिला के खाऊ, इस दे नाल पेट दा दर्द ठीक हो जावेगा, नमबर अठाई, आमदे द्रक्त दी दातन कार लेन नाल मुदी बदवू दूर हो जान्दी है, नमबर ती, बच्चांदे दंद निकलंदे समय आमले दारास मसूड़ें उपर माल नाल दंद बिना तकलीप तो सानी नाल निकल जान्दी हैं, नमबर एकती, रातनों तो ने विच तेल लगा उन नाल वॉल नहीं फट दे, तेसनल साड़ा स्रीर भी तंदरोस तरेंदा है, नमबर बती, नारियल दे तेल विच आमला मिला के वालां ते वालां दी अंजड़ा ते मसाज कारन नाल बालां दी लंबाई दुगनी हो जान्दी है, नमबर तेती, जेकर तुसी रुजाना स्वेरे खाने विच एक कटोरी साबू दाने दी खीर खान दे होता है, असनल तो अड़ा वजन तेजी नाल बादा है, वजल बादा है, सब तो असरदार उपा है, नमबर चौन्ती, प्रेगनेंसी विच जेकर जादा गर्मी लगेता, सिरीर विच पानी दी कमी ना हों दियो, इस देले तो हनुतारल पदार्थ जिमें के नारियल पानी, लसी, फलांदा जूस, नेम बो पानी, खीरे यादा सेवन जरूर करना चाहिदा है, नमबर पैंती, जेकर तो हड़ा चेरा समय तो पहला बुड़ा दिखाई देन, लगेता, तैन चीज्जां खळाक विच शामिल करो, अनार दा जूस पीओ, जैतों दा तेली स्तेमाल करो, अते मच्छी खाओ, नमबर शत्ती, एक कप पानी विच अधर कदे तैन चार शोटे टुकले चंगे तरां उबाल के चान लो, देन विच दो वार इसनु चादी तरां पीओ कोजी दिना विच गला पूरी तरां ठीक हो जावेगा, नमबर शत्ती, खटी अची जान्दा रस बालां विच लगान नाल बालां विच चमका जान्दी है, नमबर अठती, अकरोट खान वाले इनसान दे दंद कदे वी खराव नहीं हुन्दे, नमबर उन्टाली, बिना चिन्नी वाली चाप पीणाल दिमाग तेज होंदा है, नमबर चाली, गुनगुने दोद्विच शैद मिला के पीणाल दिमाग ताक्तवर हो जान्दा है, नमबर इक ताली, जेकर तो अड़ा थोक गाड़ा हो गया है, तो अड़े अंदर ताक्त दी कमीदी निशानने है, तो अनू फलांदा सेवन शुग करदेना चाहिदा है, नमबर तरताली, रातनु दंदानु साफ करके सौननल दंदा वेच कीड़ा नहीं लागदा ते दंद कमजोर नहीं हुंदे, नमबर चताली, जेकर तो अड़े पेट वेच दर्द रहंदा है ता खाली पेट सवेरी दहिंदा सेवन जरूर करो, नमबर पंताली, जेकर तो अड़े शरीर वेच चो बदबू आंदी है, ता गुलाव दा अरक पाणी वेच मिलाके नहाओ, नमबर च्याली, पक्के होईट माट रहंदा ता जारास, शोटे बच्चे नुदेन वेच दो बार पिलाउन नल बच्चे सेहत मंद रहंदे हैं, नमबर संताली, अधर कवाला पाणी पीके साउन नल खून गाड़ा नहीं हुंदा, अते देल सेहत मंद रहंदा है, इस तरह दियां होर वीडियो दो देखान लएं, साड़े चैनल नो जरूर सब्सक्राइब कर लो,